गाजीपूर से किरन नाइवरिष्ट पत्रकार की खास रिपोर्ट डुलनलपूर पुलिस ने तोड़ी अप्राधियों की कमर अवैद कमंचा बनाने वाली फैक्टिल का क्या भंडा फुर्ट दो अप्राधी गिरफ्तार दस असल है बरामत खबर गाजीपूर जिले से है जहांपर निकाय चुनाव की सरगर्मी के बीच गाजीपूर पुलिस ने अवैद तमंचा बनाने वाली फैक्टरी की गिरोग का भंडा फुर्ट किया है पुलिस ने मौके से भारी मात्रा में अवैद तमंचा कार्तुस वा अवैद तमंचा बनाने वाले उपकरन बरामत किये है ये काम्यावी स्वाट टीम सविलांस टीम तथा थाना दुल्लहपूर पुलिस की सयोग टीम द्वारा की गई कारेवाही के दोरान हासिल हुई नगर निकाय चुनाव के मद्दे नजर पुलिस अधीक शकोंवीर सिंग द्वारा अपराध एवं अपराधियों के विरुध चलाये जा रहे अभियान के तहट स्वाट टीम सविलांस टीम तथा थाना दुल्लहपूर पुलिस की सयोग टीम द्वारा मुकविर की सूचना पर अवेद तमंचा बनाने वाली फैक्टरी के गिरोह की सर्गना अमित कुमार को चौजापूल से वहन चेकिंग के दोरान गिरफतार किया गया गिरफतार बदमाश के पास से पांच तमंचा वा तीन जिन्दा कार्टूस वा एक मोटर साइकल बरामद हुआ गिरफतार अमित ने पूचताच में बताया कि यह तमंचा मैं नए नए लड़कों से अच्छी कीमत लेकर बेच देता हूँ गिरफतार बदमाश से तमंचा लेने के स्थान के बारे में पूचा गया तो बताया कि साहब मैं वह मेरा एक मित्र पिंटु यादव एक साथ पिंटु यादव की घर पर ही तनमचा बनाते है आज मैं वही से तनमचा लेकर आ रहा था बताये गए शस्त निर्मान स्थलव निशान देही पर दूसरे बदमाश पिंटु यादव को उसके घर से गिरफतार किया गया तथा मौके से पांच पूर निर्मित तमंचा तीन अर्ड निर्मित तमंचा वर तमंचा प्लेट वर तमंचा बनाने के उपकरन बरामद हुए दोनों गिरफतार बदमाश और द्वारा बताया गया कि हम लोग चोरी छीपे बनाकर बिक्री करा कर अपनी रोजी रोटी चलाते हैं गिरफतार दोनों बदमाश अपने थानक शेत्र के हिस्ट्री शीट बताये जा रहे हैं कि वो तमंचे पास के ही एक व्यक्ति से लाता था इस सूचना पर सहीवत रूप से हमारी गुल्लापुर पुलिस और स्वाट सर्विलेंस ने जब दविश दी तो वहां की स्थिती कुछ और थी एक घर में तमंचों का वैद निर्माण हो रहा था जहांसे बहरी संख्या मे बने हुए तमंचे अर्धनिर्मित बनाने का सामान कार्थूस और बहुत सी चीज़ें पगड़ी गई हैं और ये पहले भी इस तरह की घर्टना में ये जेल जा चुके हैं ये शातिर किशम के अपरादी थे पूर में भी जेल जा चुके हैं और वर्तवान में ये अपना बनाते थे वहां पे और एक इन में से मार्केटिंग करता था उनकी वो कोशिश करता था कि दस हजार से लेके पंद्रह हजार जितने में भी है जो आवशकता नुसार है वो ब भूम रहे थे गाजीपूर और आसपास की छेत्र में भी ये लोग बेचते थे बताया गया इसके द्वारा पूस्ताच में निश्चित रूप से कमी आएगी और अभी इनके द्वारा कुछ इंपुट मिले हैं उसके आधार पर हो सकता है और जगे भी पुलिस कारवाई कर रही है हो सकता है कहीं और भी हमें सफ़लता मिले है इसमें ज्यादे तर 315 बोर के तमंचे ये बनाता है एक्सपरेट है बनाने में और बहुत ही शॉर्ट नॉटिस पर या डिमांड पर जैसे ही कि इन लोगों का एक नेटवर्क होता है जिसमें भुसना पुलिस के लिए बड़ा धरूप का रहे है लेकिन कि कि जो एसो दुल्लापुन है और स्वाट सर्विलेंस इनकी जो मुख्विर था वो बड़ा सटीक उ इनकी घर में तमंचे बनाते हुए कि रफ्तारी हुई है एक वेक्ति की एक अमना जा रहा था जब चैकिंग में पकड़ा गया था क्योंकि इसी का साथी था तो यह एक अच्छा काम इनके द्वारा हुआ है सर इसमें सरगना इसका पगलागे कि सरफ लोग ने सरगना जो बनाता है दोनों पकड़े में इनमें एक